हेलो फ्रेंड्स, romanchak tathya में आज आप सबको यह बताने जा रहे हैं कि samudra ke kinare ट्राइपॉड पत्थरों को क्यों रखा जाता है। इस तरह के पत्थर mumbai के marine drive पर देखने को मिल जाते हैं, जिन्हें टेट्रापोड कहा जाता है, क्योंकि इनकी चार भुजाएँ होती हैं। वहीं अगर इनकी तीन भुजाएँ होती हैं तो इन्हें ट्राइपॉड कहा जाता है। इस तरह के पत्थरों का उपयोग वहीं किया जाता है जहाँ किनारों पर सड़कें अथवा बिल्डिंग हो। समुद्र की तेज़ लहरें बड़ी ताकतवर होती हैं और अगर ये लहरें सीधे ही उन सड़कों से या बिल्डिंगों से टकराएँ तो उन्हें भारी नुकसान पहुँचा सकती हैं। इन्हीं नुकसान से बचने के लिए samundar ke kinare इन पत्थरों को रखा जाता है, ताकि जब भी समुद्र की ताकतवर लहरें वहाँ पर आएँ तो वो इन पत्थरों से टकरा जाएँ और आगे के रोड या बिल्डिंग को नुकसान ना पहुँचाएँ। इनकी बनावट में ही इनकी विशेषता छुपी हुई है। एक तो ये इनकी बनावट से स्वयं से स्टेबल हैं, दूसरा ये आसानी से इंटरलॉक पोजीशन में आ जाती हैं और तीसरा इनकी बनावट और रखने के अंदाज से हमेशा आने वाली समुंदर की लहरें एवं उनके अति तीव्र प्रहार को सहन कर लेने की शक्ति और लहर के प्रकोप को कम करना काफ़ी उपयोगी है, जो समुंदर से लगी हुई सड़क और अन्य किसी इमारत को लहरों के प्रकोप से बचाती हैं। इनके बीच की जगह गति से आते जल को आगे पीछे और ऊपर नीचे जाने का मार्ग भी प्रदान करती हैं। लेकिन इन पत्थरों से कई हानियाँ भी हैं। ये प्राकृतिक रूप से पर्यावरण को हानि पहुँचाने वाले होते हैं, क्योंकि समुद्र की लहरों को ये प्राकृतिक तरीके से वापस जाने से रोकते हैं और तेज़ लहरों के साथ किनारे की ओर आने वाले समुद्री जीवों की चोट का और उनकी मौत का कारण भी बनते हैं।